कविता सुनाना चाहती हूँ जिससे आप काफ़ी मोटिवेट होंगे। जिन दोस्तों ने, जो भी दोस्त मेरे असफल हुए हैं, और असफलता तो देखो हर कोई कभी ना कभी झेलता है, तो उससे निकलने में काफ़ी मदद होगी। तो दोस्तों ये कविता आपने पहले भी सुनी होगी, लेकिन आज आप अपनी प्रीति मैम के मुँह से सुनेंगे। ये कविता क्या है दोस्तों कि असफलता एक चुनौती है। क्या दोस्तों? कि असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करें। कि असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करें। कहाँ कमी रह गई देखें और सुधार करें। कहाँ कमी रह गई देखें और सुधार करें। जब तक ना सफल हो, जब तक ना सफल हो, नींद चैन को त्यागो तुम। कि जब तक ना सफल हो, नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो दोस्तों ये कविता आप सभी ने सुनी होगी और आ, कुछ दोस्तों की बहुत फेवरेट होगी। ये मेरी भी बहुत ज़्यादा फेवरेट है, क्योंकि दोस्तों जब मैं अपना दो नंबर का पीसीएस सन 2022 में मेरा नहीं हुआ था, तो मैं काफ़ी थोड़ा हताश हो गई थी कि ये कैसे हुआ, दो नंबर से रह गया। तो दोस्तों सभी को डिमोटिवेशन कभी ना कभी होता है। असफलता देखो थोड़ी देर के लिए तो सबको हिला ही देती है, लेकिन दोस्तों आप जब भी असफल हो ना तो आपको ये कविता सुन लेनी चाहिए, तो आपको काफ़ी motivation फील होगा। दोस्तों देखो ये motivation की बात ऐसी होती है, ये अगर हम यूट्यूब से कुछ motivation लेते हैं या फिर कभी ऐसी कविताएँ सुन ली, मुझे ऐसा लगता है ये कुछ समय का होता है। जो असली motivation होती है ना दोस्तों, वो मुझे लगता है वो अंदर से होती है कि अगर आप अंदर से मोटिवेट नहीं है ना तो कोई भी यूट्यूब चैनल, कोई भी कविता आपको मोटिवेट नहीं कर सकती। सबसे बड़ा motivation तो दोस्तों आप सबकी लाइफ में या मेरी लाइफ में तो पर्सनली मेरी फैमिली है। अगर आप अपनी फैमिली को देखेंगे ना तो सबसे ज़्यादा motivation आपको उन्हीं से मिलना चाहिए कि उन्होंने कितना स्ट्रगल किया हमें पढ़ाने के लिए, उनके कितने सपने हैं, वो चाहते हैं हम आईएएस बने, आईपीएस बने, एसडीएम बने, ऊँचे पद पर जाएँ, उनका नाम रोशन करें, है ना। सबके अपने सपने होते हैं। तो दोस्तों और जिन भी परिस्थितियों से हमारे पेरेंट्स गुजरे होते हैं वो इसलिए तो पढ़ाते हैं हमें कि भाई जो हमने दिन देखे हैं वो हमारे बच्चे ना देखें। वो अपना पेट काट काट के हमें पढ़ाते हैं, अपनी इच्छाओं को दबा दबा कर हमें पढ़ाते हैं कि भाई जो उनकी ख्वाहिशें पूरी नहीं हुई वो सपने फिर हम में देखते हैं कि चलो हम अपने बच्चों को पढ़ाएँगे, हम नहीं जी पाए ज़िंदगी हमारे बच्चे जिएंगे। तो दोस्तों आपको अपने पेरेंट्स से motivation लेनी है, उनसे बड़ा motivation फैक्टर मुझे नहीं लगता दोस्तों कोई है आपकी लाइफ में, ना कोई दोस्त, ना आपका जो सच्चा प्यार। <laughs> इन चक्करों में पड़ जाते हैं कि यार ये है मेरा, ये है लाइफ में दिल टूट गया तो मुझे इसलिए बनना है आईएएस, इसलिए आईपीएस बनना है, उसको दिखाना है, इसको दिखाना है। तो दोस्तों वो कुछ समय का होता है, ठीक है, वो तो टेम्परेरी ही है मुझे लगता है। परमानेंट अगर आपको motivation रखना है तो दोस्तों वो आपके पेरेंट्स, आपकी फैमिली और जो आपकी परिस्थितियाँ होती हैं ना, जो आपने स्ट्रगल देखा होता है, आपके पेरेंट्स ने देखा होता है, उन्हीं के साथ आप भी बहुत सी चीज़ों का सेक्रीफाइस करते हैं। अभी भी हम स्टूडेंट लाइफ में बहुत सारे सेक्रीफाइस करते हैं और दोस्त अगर पार्टी में जा रहे हैं तो हम वो सेक्रीफाइस करते हैं। शादी अभी हम सेक्रीफाइस कर देते हैं कि नहीं जाना यार, पूरा दिन ख़राब हो जाएगा, अपनी पढ़ाई करनी है, इतना पढ़ लेंगे उतना पढ़ लेंगे। तो दोस्तों ये तैयारी में हमें बहुत सारे अरमानों को मारना होता है, एक नहीं हम लाखों अरमान मारते हैं अपने कि यार लग जाएगी तब देखेंगे, लग जाएगी तब इंजॉय करेंगे, लग जाएगी तब ये। तो दोस्तों अगर आप आपने जैसी ड्रीम लाइफ देखी है ना, उसे सिर्फ ड्रीम ना रहने दे, उसे पूरा करने के लिए दोस्तों हम सभी को एक हार्ड वर्क करना होगा। और ये ऐसा नहीं है लाइफ टाइम का है, क्या कहते हैं ना, मेरी एक चीज़ मैं आपको और बताती हूँ, दो चीज़ें होती है दोस्तों लाइफ में, या तो पहले मौज कर लो और फिर बाद में पछताओ कि यार हमने मौज मतलब होता है ना ये 18 से 23-24 की उम्र ऐसी होती है कि इंजॉय करते हैं कि यार घूमना फिरना, लाइफ इंजॉय करो क्या है, फिर बाद में पछताओ, या पहले पढ़ लो और बाद में मौज करो। दोस्तों जो ये सेकंड वाला है ना ये बेस्ट है, क्योंकि अभी पढ़ लेंगे, अभी 23 24 25 तक अपनी नौकरी ले लेंगे, फिर पूरी लाइफ दोस्तों इंजॉय इंजॉय है, जो आप लाइफ में करना चाहते हैं, जैसी लाइफ जीना चाहते हैं वैसी जी सकते हैं। तो दोस्तों इसलिए पहले हमें पूरा फोकस अपनी पढ़ाई पर रखना चाहिए। सब जितने भी ये टंटे।